फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए हमारा जो सीरीज़ है 4000 प्लस एमसीक्यूज़ की जो हमारी सीरीज़ है, इसी को कंटिन्यू करते हैं। ओके, तो इसमें जो है अभी हम लोगों ने जो हमारा जूरिस्प्रूडेंस भी कंप्लीट कर लिया। आप जो है हॉस जो है आपका ये क्या कहते हैं HAP जो ह्यूमन अनाटमी एंड फिजियोलॉजी जो है, है ना, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अभी जो है इसका मैंने एक टॉपिक जो है वो कवर किया हुआ है, इसमें स्केलेटल सिस्टम के एमसीक्यूज हमने कवर किए हुए हैं। ओके, तो स्टार्टिंग में ही वीडियो है सेकंड थर्ड नंबर का इस टाइप से देख लेना आप लोग, है ना। तो वो हमने स्केलेटल सिस्टम के क्वेश्चंस कवर किए हुए हैं। बाकी आज जो है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम जो है इसके क्वेश्चंस इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। आ, तो देखिए ये जो सीरीज़ है उड़ीसा के फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए हमने इसको स्टार्ट करा, तो उड़ीसा के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ में आपके और भी जितने भी government pharmacist exam है उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें जो है हम अपना डिप्लोमा का सिलेबस लेके चल रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो हमारे जितने भी government pharmacist exam होते हैं ना, तो उनका हमारा all over India common syllabus रहता है। ओके, तो आपके दिल्ली का जो फार्मासिस्ट का एग्जाम है, सिपोई फार्मासिस्ट में आपका एग्जाम है सिपोई फार्मासिस्ट का, बाकी झारखंड में फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, ठीक है। जितने भी आपके स्टेट और सेंट्रल लेवल के फार्मासिस्ट के एग्जाम है, तो ये जो सीरीज़ है काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो बिना देरी स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है हमारा incorrect statement about heart. Heart जो होता है हमारा, उसके बारे में कौन सी बात गलत है, कौन सा इनकरेक्ट है, कौन सा फॉल्स है। क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि देखिए आपसे इनकरेक्ट पूछा है, है ना। देखिए कह रहे हैं heart has three valve, heart में तीन वाल्व होते हैं। Heart has three layer, heart में तीन लेयर है। हार्ट में फोर चैम्बर्स होते हैं, या heart is located in thoracic cavity. तो आपने बताना है कौन सा गलत है, इनकरेक्ट है, फॉल्स है। देखिए थोरेसिक कैविटी में है, बिल्कुल है। चार चैम्बर होते हैं, दो ओरिकल दो वेंट्रिकल पता है, तीन लेयर भी सही है। देखिए तीन वाल्व होते हैं, ये गलत लिखा हुआ है। ओके, ऑप्शन आपका जो है ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है heart is covered by membrane called. तो हार्ट है जो एक मेम्ब्रेन से कवर है, तो हार्ट की मेम्ब्रेन बतानी है, एपिडर्मिस, डर्मिस, एपिकार्डियम या पेरिकार्डियम। ओके, तो आपकी जो हार्ट कवर है एक मेम्ब्रेन से, that is pericardium. Okay, cardium word जो आपका हार्ट के लिए होएगा, पेरिकार्डियम जो हार्ट जो कवर है मेम्ब्रेन से, that is pericardium. Okay, तो आउटर मोस्ट लेयर है हार्ट की, वो हमारी क्या है, पेरी Cardium is the outermost layer of the heart. Heart wall is made up of तीन लेयर्स हैं। ओके, हार्ट की वॉल तीन लेयर्स की बनी हुई है। इनर जो है दैट इज एंडोकार्डियम, मिडिल वाली मायोकार्डियम, आउटर है epicardium. Okay, these are surrounded by double membrane sac जिसे हम पेरिकार्डियम कहेंगे। तो आउटर मोस्ट लेयर तो हमारी पेरिकार्डियम है। ओके, नेक्स्ट है inner most layer of heart. तो इनर मोस्ट अभी हमने देखा inner endocardium, middle myocardium, outer epicardium, और जो ये सारी की सारी सराउंडेड डबल मेम्ब्रेन सैक से दैट इज पेरिकार्डियम। ओके, तो इनर मोस्ट लेयर कौन सी हो गई? एंडोकार्डियम। इनर मोस्ट लेयर हो गई हमारी एंडोकार्डियम हो गई। ओके, बाकी मायोकार्डियम हो गई मिडिल वाली, है ना। उसके बाद हो गई हमारी कौन सी? एपिकार्डियम होगी आउटर, और ये जो है बिल्कुल बाहर इन सबको भी सराउंड करती है एक मेम्ब्रेन, वो जो है हमारी पेरिकार्डियम है। ओके, नेक्स्ट है which of the following is superficial vein of cardiovascular system की जो सुपरफिशियल वेन है, basilic vein, axillary vein, subclavian या पल्मर वेन, तो ये हमारी होती है बेसिलिक वेन होती है। ओके, देखिए सुपरफिशियल वेन्स वो वेन्स होती है that are close to the surface of body के सरफेस के पास होती हैं, as oppose to deep vein. तो डीप वेन का अपोजिट तो होगा ही, है ना, क्योंकि which are far from surface, deep vein तो डीप सीटेड होगी, वो सरफेस से दूर होती हैं। बेसिलिक वेन लार्जेस्ट वेन होती है आर्म में, often use for dialysis access के लिए यूज किया जाता है इसे। जैसे कार्डियोवास्कुलर सेंटर, कार्डियोवास्कुलर सेंटर हमारा कहाँ पर है? मेडुला में है, हाइपोथैलेमस में, सेरिब्रम या सेरिबेलम में है। तो cardiovascular centre is located in medulla oblongata. Okay, next है पल्मोनरी आर्टरी कैरीज। तो पल्मोनरी आर्टरीज में किस टाइप का, पल्मोनरी आर्टरीज क्या कैरी करती है? Blood into the heart, heart में ब्लड लेके जाएगी, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा या फिर ब्लड अवे फ्रॉम लंग्स। तो पल्मोनरी आर्टरीज के क्या कैसा ब्लड कैरी करती हैं? देखिए सारी के सारी आर्टरीज में ऑक्सीजनेटेड जो है हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है, but pulmonary arteries are the only arteries which carry deoxygenated blood या impure blood. Okay, option B हो जाएगा, है ना। देखिए arteries carry oxygenated blood except for the pulmonary arteries. Pulmonary arteries carry blood from heart से जो ब्लड होता है वो लंग्स के पास लेके जाती है पल्मोनरी आर्टरीज। ओके, फिर कह रहे हैं from right ventricle to lungs, ठीक है। तो हमारा जो राइट वेंट्रिकल होता है वहां से।
ये ब्लड को लेके जाती है लंग्स के पास। ओके, आ, कह रहे the only artery in your body that carry deoxygenated blood is pulmonary artery, क्योंकि पल्मोनरी आर्टरीज जो है वो हार्ट जो है वहाँ से ब्लड को लेके जाएगी लंग्स के पास, ताकि वहाँ से प्यूरिफाई हो सके ब्लड, वापस में जो है हार्ट में आ सके, फिर हार्ट से जो है हमारा ब्लड पूरी बॉडी में पंप होता है प्योर होने के बाद। ओके, तो पल्मोनरी आर्टरीज जो होती हैं इनमें हमारा इम्प्योर ब्लड होता है और ये पल्मोनरी आर्टरीज जो है हार्ट से ब्लड को लंग्स के पास लेके जाती है, राइट वेंट्रिकल से लंग्स में लेके जाती है। ओके, नेक्स्ट है heart beat less than 60 beats per minute. अगर हार्ट बीट 60 बीट पर मिनट से कम है तो उसे क्या कहेंगे? ब्रैडीकार्डिया, टैकीकार्डिया, हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन। तो आपको इसको कहेंगे ब्रैडीकार्डिया कहेंगे। Okay, thickening of artery due to cholesterol deposition, cholesterol के डिपोजिशन की वजह से जो आर्टरी थिक हो जाती है उसे क्या कहेंगे? Atherosclerosis, cardiac arrest, blood pressure या रूमेटिक हार्ट डिजीज। तो इसे कहेंगे एथेरोस्क्लेरोसिस। थिकनिंग ऑफ आर्टरीज, जो आपकी आर्टरीज है वो थिक हो जाती है, क्यों? कोलेस्टेरोल डिपॉजिट होने की वजह से, इसे एथेरोस्क्लेरोसिस कहा जाएगा। Which portion of heart receive oxygenated blood, तो आपका जो हार्ट है इसके कौन से पोर्शन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है? Left ventricle, left auricle, right auricle या आपका जो है राइट वेंट्रिकल। ओके, तो हमारा जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है, प्योर ब्लड जो होता है वो लेफ्ट ओरिकल में आपका आंसर हो जाएगा। ओके, तो लेफ्ट ओरिकल जो है वो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है। नेक्स्ट है mean, normal mean pulmonary artery pressure बताना है आपने, कितना होता है? 10 टू 15 एम एम ओ एच जी होता है, 15 टू 20, 20 टू 25 है, 25 टू 30। तो ये हमारा होता है 15 to 20 M M of H G. Next which vein drain abdomen, abdomen को ड्रेन करेगी कौन सी vein? Coronary sinus, superior vena cava, inferior या नन। तो आपकी जो है इंफीरियर वेना केवा होती है ना, ये हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, तो लिखा venous drainage of abdomen is by inferior vena cava and its tributaries. जैसे ब्लड प्रेशर नोटेड इन, तो ब्लड प्रेशर नोट करते हैं कौन सी आर्टरी में? इनोमिनेट आर्टरी, फिमोरल, इलियक या ब्रैकियल। तो ये होती है आपकी ब्रैकियल आर्टरी होती है जिनमें ब्लड प्रेशर नोट किया जाता है। Next artery that directly lead into capillaries, artery that directly lead into capillaries, vein, venules, muscular arteries या आर्टीरियोल्स। तो इन्हें क्या कहेंगे? आर्टीरियोल्स कहा जाता है। Okay, next bundle of His is a part of which of the following organ in the human. तो बंडल ऑफ हिज किसका पार्ट है? ब्रेन, हार्ट, किडनी, पेनक्रियाज। तो आपका हार्ट का ही तो पार्ट है bundle of His, Purkinje fibre, S A node, AV node, ये सब किसके पार्ट है? हमारे हार्ट के। जैसे myocardium is a special muscle tissue found only in the, तो मायोकार्डियम जो है स्पेशल मसल टिश्यू है ये पाया जाता है ब्रेन, हार्ट, स्टमक या लंग्स। तो ये कहाँ पाया जाता है? हार्ट में, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए मसल्स ऑफ हार्ट, जिन्हें हम क्या कहेंगे? Myocardium, make up of the middle and thickest layer of the heart. Okay, तो मायोकार्डियम हमने देखा था मिडिल लेयर होती है, और अगर कहें कि थिकेस्ट लेयर जो हार्ट की कौन सी है तो भी क्या कहोगे? मायोकार्डियम ही थिकेस्ट लेयर होती है। ओके, नेक्स्ट है only artery which contain deoxygenated blood. तो अभी हमने देखा था सारी के सारी आर्टरीज में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है, but pulmonary arteries are the only arteries which carry deoxygenated blood या इम्प्योर ब्लड। तो पल्मोनरी आर्टरी दिख रहा है ऑप्शन में, ऑप्शन ए में ही दिख रहा है आपको, है ना। इन्फीरियर वीना केवा कोरोनरी आर्टरी दिया है, तो हमारा आंसर ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट इसमें लिखा भी हुआ आर्टरी कैरी ब्लड जो कह रहे हैं from the heart to various part of the body, thick wall. Artery जो होती है ये ब्लड जो है हार्ट से वेरियस पार्ट ऑफ बॉडी में लेके जाती है। आर्टरीज की वॉल थिक होती है, आर्टरीज के बारे में लिखा हुआ है। ओके, और आर्टरीज में ना ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है except pulmonary arteries. Pulmonary arteries को छोड़ के सभी आर्टरीज में क्या होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है। Okay, next blood pressure in the aorta is maximum during. तो ओर्टा में ब्लड प्रेशर मैक्सिमम होता है कब? Systole of left ventricle, diastole of right atrium, systole of left atrium में diastole of the right ventricle. तो ये आपका हो जाएगा blood pressure in the aorta maximum होता है कब? जब लेफ्ट वेंट्रिकल का जब सिस्टोल होगा ना, systole of the left ventricle के टाइम पे जो ओर्टा में ब्लड प्रेशर मैक्सिमम होता है। देखिए aorta is directly supplied by the ventricle, so blood pressure in the aorta is highest during systole. जब वेंट्रिकल का सिस्टोल होता है ना तो ओर्टा का जो ब्लड प्रेशर हाईएस्ट होता है। During it left ventricle contract, left ventricle क्या करता है? कॉन्ट्रैक्ट करता है and push blood into blood जो है ओर्टा में पुश होता है। नेक्स्ट है in 120 by 80 M M H G as a blood pressure 80 stands for. तो आपका जो blood pressure normal blood pressure 120 by 80 होता है, तो इसमें जो 80 स्टैंड्स फॉर, 80 किसके लिए है? सिस्टोलिक प्रेशर है, डायस्टोलिक मीन या नन। तो आपका 120 बाई 80 में जो आपका 80 है that is diastolic pressure. Okay, तो 120 बाई 80 में 80 क्या है आपका? डायस्टोलिक प्रेशर है, और सिस्टोलिक प्रेशर आपका 120 हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट है right side of heart contain. तो हार्ट की जो राइट साइड है उसमें कौन से टाइप का ब्लड है? इम्प्योर है, प्योर है, मिक्स है या ऑक्सीजनेटेड है? तो ऑक्सीजनेटेड और प्योर तो एक ही बात हो गई है ना।
प्योर ब्लड कह दीजिए या ऑक्सीजनेटेड ब्लड कह दीजिए, है ना। तो आपका जो हार्ट है उसकी राइट साइड में इम्प्योर ब्लड होता है, राइट साइड में कौन सा होता है, इम्प्योर ब्लड होता है। और जो लेफ्ट साइड है हमारी लेफ्ट साइड, उसमें कौन सा हो जाएगा, प्योर ब्लड हो जाएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कह दो इसको। और जो इम्प्योर है इसको डीऑक्सीजनेटेड भी कह सकते हैं, है ना, अभी हमने देखा था। तो राइट साइड जो है, तो राइट साइड में कौन सा होता है आपका, इम्प्योर ब्लड होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। और लेफ्ट साइड में प्योर। नेक्स्ट है which chamber of heart has thickest wall, सबसे थिक वॉल कौन से चैम्बर की होती है हार्ट के, right ventricle, left ventricle, right auricle या लेफ्ट आपका जो है ओरिकल, ठीक है। तो किसकी होती है, देखिए ऑप्शन जो है बी है, लेफ्ट वेंट्रिकल। देखिए लेफ्ट वेंट्रिकल से जो है ओटा में ब्लड जाएगा, जहां से मतलब कि लेफ्ट वेंट्रिकल से ना ब्लड सारी बॉडी में पंप होता है, तो सबसे थिक वॉल जो होती है ना हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल की ही होती है। देखिए right ventricle is responsible for pumping the blood to the lungs, है ना। देखिए राइट जो आपका वेंट्रिकल होता है, राइट इधर राइट है इधर लेफ्ट है, है ना। तो राइट ओरिकल से आपका राइट वेंट्रिकल में आता है यहाँ ब्लड, तो राइट वेंट्रिकल से जाता है लंग्स में, पल्मोनरी आर्टरीज लेके जाती है, हमने पढ़ा था ना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाती है पल्मोनरी आर्टरीज। फिर आपका जो हार्ट से प्योर होके ब्लड यहाँ पर आएगा, लेफ्ट ओरिकल में आएगा, लेफ्ट ओरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरी बॉडी में ब्लड पंप होता है, इसलिए लेफ्ट जो वेंट्रिकल होता है ना, इसकी ना थिकेस्ट वॉल होती है, इसकी वॉल जो होती है थिकेस्ट, सब बोला थिक होती है, है ना। तो कह रहे right ventricle responsible for pumping the blood to the lungs, left ventricle has a thickest wall होती है, left ventricle responsible for pumping the blood towards the tissue of the heart, okay. तो लेफ्ट वेंट्रिकल पंप करता है ब्लड जो है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स में, ओके। नेक्स्ट है number of valve present in heart में कितने वाल्व है, दो, तीन, चार या पांच। तो कह रहे हैं कि हार्ट जो आपका हार्ट होता है उसमें कितने वॉल्व होते हैं, चार वॉल्व होते हैं टोटल, ओके। देखिए हार्ट में फोर वॉल्व होते हैं, कौन कौन, ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है, पल्मोनरी वॉल्व होता है, मिट्रल और एओर्टिक वॉल्व होता है। Tricuspid valve located between the right atrium and right ventricle, right atrium के बीच में और राइट वेंट्रिकल के बीच में आपका कौन सा ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। और pulmonary valve located between the right ventricle and pulmonary artery, ठीक है, राइट वेंट्रिकल और जो पल्मोनरी आर्टरीज होती है उनके बीच में आपका पल्मोनरी वाल्व है। मिट्रल वाल्व होता है लोकेटेड बिटवीन लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में मिट्रल वाल्व है। और aortic valve located between the left ventricle, left ventricle से ओटा में ब्लड जाता है तो इनके बीच में आपका ओटिक वाल्व होता है। ये आपके चार वाल्व है, तो आपको ना इनका पता होना चाहिए क्योंकि ना पूछ लिया जाता है कि ट्राइकस्पिड वाल्व किस किस के बीच में है, मिट्रल वाल्व किस किस के बीच में, थोड़ा सा पता होना चाहिए आप लोगों को, ओके।
नेक्स्ट है in the context of human heart sound which of the following statement is correct. Heart की साउंड के बारे में क्वेश्चन है। फर्स्ट, फर्स्ट साउंड लब है, सेकंड साउंड डब है, both are true none is true. कर दोनों बातें सही है। फर्स्ट तो फर्स्ट साउंड का नाम है L U B, L U double B lub, और सेकंड होता है डप। ओके, नेक्स्ट है first heart sound is to closure of. तो फर्स्ट हार्ट साउंड जो लब है वो किसके क्लोजर की वजह से आती है? Atrial contraction, ventricular filling, semilunar valve या एवी वाल्व या एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। तो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है ना वो होती है due to closure of AV valve, atrioventricular valve. Okay, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। कह रहे ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल दो प्रोमिनेंट साउंड्स प्रोड्यूस होती है which can be easily hear through stethoscope जो होता है ना उससे उनको सुन सकते हैं। फर्स्ट लब होती है associated with the closure of the tricuspid valve and bicuspid valve whereas, ठीक है, तो फर्स्ट साउंड जो होती है वो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जो आपके होते हैं ना ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व के क्लोजर से जो है वो एसोसिएटेड होती है। और जो सेकंड साउंड डब जो होती है एसोसिएटेड होती है क्लोजर सेमिलुनर वाल्व्स के क्लोजर से आपकी डब वाले साउंड आती है जो एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व्स होते हैं। ओके, कह रहे first heart sound is caused by closure of the atrioventricular valve, वही लिखा हुआ है tricuspid and mitral bicuspid valve. Second sound is caused by closure of semilunar valves, aortic valves and pulmonary valves, वही बात लिखी हुई है। Next which of the following is not a valve in human heart में वाल्व कौन सा नहीं है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं। देखिए ट्राइकस्पिड वाल्व तो होता है, मिट्रल वाल्व भी होता है, पल्मोनरी वॉल्व वॉल्व है ये वॉल्व, पल्मोनरी वॉल्व भी होता है, तो ये एनारोबिक इस टाइप से कोई भी वॉल्व नहीं होता है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is called pacemaker of the heart is SA node. SA node जो होता है हमारा sinoatrial node, pacemaker of the heart is SA node होता है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। जैसे रिजर्व पेस मेकर कहते हैं कि पेस मेकर तो आपने एसए नोड को कह दिया, अब रिजर्व पेस मेकर किसे कहोगे? एवी नोड को कहेंगे reserve pacemaker of the heart. Split up of time cycle of cardiac cycle, देखिए कार्डियक साइकिल का टोटल ड्यूरेशन पॉइंट एट सेकंड का होता है, है ना, टोटल ड्यूरेशन पॉइंट एट सेकंड का होता है। तो इसमें ventricular systole, ventricular diastole, atrial systole, atrial diastole होता है। अब आपने बताना है कि split up of time cycle पूछा हुआ है। देखिए ऑप्शन जो है आपका ए ही राइट दिया हुआ है। देखिए वेंट्रिकुलर सिस्टोल हमारा पॉइंट थ्री सेकंड का होता है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल पॉइंट फाइव सेकंड का होगा, एट्रियल सिस्टोल पॉइंट वन सेकंड का है तो एट्रियल डायस्टोल पॉइंट सेवन सेकंड का होगा। ओके, नेक्स्ट है cardiac cycle involve a complete contraction and relaxation of both the atria and ventricles in the cycle last approximately point eight second की होती है। कार्डियक साइकिल मैंने आपको बताया, तो इसमें कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता है दोनों का, दो both the atria and ventricles. Okay, during the different stage of cardiac cycle is given below. Atrial systole होता है, atrial diastole, ventricular systole, ventricular diastole. Atrial systole point one second का, तो एट्रियल डायस्टोल जो है आपका पॉइंट सेवन सेकंड का, टोटल पॉइंट एट सेकंड होगा ना। Ventricular systole point three second का, वेंट्रिकुलर डायस्टोल पॉइंट फाइव सेकंड का होगा। ओके, तो आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में, जैसे देखिए एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है ड्यूरेशन ऑफ एट्रियल सिस्टोल, है ना, तो एट्रियल डायस्टोल, है ना, तो एट्रियल डायस्टोल आपका पॉइंट सेकंड का, सेवन सेकंड का, तो एट्रियल सिस्टोल पॉइंट वन सेकंड का है। तो एट्रियल डायस्टोल आपसे पूछा हुआ है, तो इस टाइप से क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, तो बता दिया मैंने आपके duration of atrial diastole point seven second और atrial systole point one second. Next है, तो ये वही से दोबारा से लिखा हुआ है, ड्यूरेशन जो है पॉइंट एट सेकंड कार्डियक साइकिल की, एट्रियल सिस्टोल पॉइंट वन सेकंड, तो atrial diastole point eight seven second, ventricular systole point three second, ventricular diastole point five second. Okay, next है which of the following blood vessel carries deoxygenated blood back to the heart. कह रहे कौन सी ब्लड वेसल जो कैरी करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है बैक टू द हार्ट, वापस हार्ट में लेके आती हैं। आर्टरीज, कैपिलरीज, वेन्स या लिम्फेटिक वेसल्स, तो ये हमारी वेन्स होती हैं, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है which of the following is the largest artery, human body की largest artery, coronary artery, pulmonary artery, aorta या नन। तो आपका जो लार्जेस्ट आर्टरी है that is aorta, option C हो जाएगा। SA node is located in, तो एसए नोड आपने कहा कि जो है पेसमेकर होता है हार्ट का, तो कहाँ प्रेजेंट होता है ये, है ना। तो एसए नोड देखिए अपर साइड देखिए कहाँ है, left atrium, right atrium, right atrium ही लिखा हुआ है, लेफ्ट एट्रियम। तो एसए नोड जो है हमारा राइट साइड में होता है, राइट एट्रियम में होता है, तो अपर साइड में होता है, राइट एट्रियम में भी अपर या लोअर अपर साइड में होता है ये, राइट एट्रियम के अपर साइड में ध्यान रखना है एसए नोड होता है। नेक्स्ट ये लिखा हुआ है SA node called sinoatrial node lies in the wall of the right atrium near the opening of the superior vena cava. जैसे irregular heart beat of a person can be detected by, तो इरेगुलर हार्ट बीट होते हैं एक पर्सन की, उनको डिटेक्ट कैसे करोगे, एक्सरे, ईसीजी, ई जी या ब्लड टेस्ट। तो हार्ट बीट के लिए आपका होता है ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है ना। नेक्स्ट है स्मॉलेस्ट वेन बताइए, venule, vena cava, aorta, capillary. Smallest vein is venule, okay, option A हो जाएगा। नेक्स्ट है cardiac output is the product of heart rate and, तो कार्डियक आउटपुट जो होता है ये प्रोडक्ट है हार्ट रेट और किसका बताइए, रेस्पिरेटरी रेट आएगा, minute ventilation, stroke volume, peripheral resistance, तो यहाँ पर स्ट्रोक वॉल्यूम आएगा, है ना। तो heart rate and stroke volume का जो प्रोडक्ट है दैट इज कार्डियक आउटपुट होता है, है ना। स्ट्रोक वॉल्यूम आपसे कहें तो बताना है सेवेंटी एम एल होता है, कार्डियक आउटपुट कहें तो कहेंगे फाइव लीटर पर मिनट होता है, है ना। Volume of blood pump by heart on each beat, है ना। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, volume of blood pump by heart on each beat. और कार्डियक आउटपुट क्या होता है, volume of blood pump by heart per minute, एक मिनट में हार्ट कितना ब्लड पंप करता है उसे कहेंगे कार्डियक आउटपुट कहेंगे। एक मिनट में हार्ट कितना ब्लड पंप करता है और एक बीट पे हार्ट कितना ब्लड पंप करता है वो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है।
नेक्स्ट है left common carotid artery is a branch of subclavian artery, brachiocephalic artery, arch of aorta, coronary artery. तो ये हो जाएगा आर्च ऑफ ओर्टा हो जाएगा option C. Next aorta contain, तो ओर्टा में किस टाइप की वाल्व है? Mitral valve, tricuspid valve, semilunar valve से बाइकस्पिड वाल्व। तो ओर्टा जो है उसमें आपका सेमिल्यूनार वाल्व है, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए ओर्टा क्या है? Largest artery that carries oxygen rich blood from left ventricle of the heart to other part of the body, है ना। ओर्टा जो है हमारी लार्जेस्ट आर्टरी हमने देखा था, तो ये जो है प्योर ब्लड होता है उसको जो हार्ट का लेफ्ट वेंट्रिकल है वहाँ से बॉडी के दूसरे पार्ट्स में लेके जाती है। हमने देखा था लेफ्ट वेंट्रिकल की थिकेस्ट वॉल थी, है ना, इसकी जो थिकेस्ट वॉल थी, क्यों? क्योंकि इसको पूरी बॉडी में ब्लड पंप करना होता है, है ना। तो ओर्टा मतलब कि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है ओर्टा में, है ना, वहां से दूसरे बॉडी पार्ट्स में, ठीक है। तो कह रहे ट्राइकस्पिड वाल्व तो मैंने आपको बता दिया, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में था। पल्मोनरी वाल्व लेफ्ट जो राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरीज के बीच में, मिट्रल वाल्व लेफ्ट साइड में लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, ओर्टिक वाल्व हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल और ओर्टा के बीच में, है ना। नेक्स्ट है मिट्रल, फिर अब फिर मिट्रल पूछ लिया तो मिट्रल वाल्व तो अभी आपने देख लिया लेफ्ट साइड में है, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट आपका वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में है, है ना, राइट साइड में नहीं है, लेफ्ट साइड में है, है ना। तो आपका जो है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में ऑप्शन बी हो जाएगा, मिट्रल वॉल्व है। Sphygmomanometer is device use for detection of blood pressure, liver function, blood composition, respiratory rate. तो ब्लड प्रेशर के लिए होगा आपका, है ना, डिटेक्शन के लिए, ब्लड प्रेशर के डिटेक्शन के लिए आपका डिवाइस है स्फिग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट है नॉर्मल रेंज ऑफ सिस्टोलिक, तो अभी हमने देखा था वन ट्वेंटी बाई एटी में, है ना, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर हमने देखा था। तो सिस्टोलिक की जो है आपसे नॉर्मल रेंज पूछी हुई है, तो वन ट्वेंटी से one forty M M H G होती है आपकी सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की रेंज, ऑप्शन बी हो जाएगा one twenty by one forty M M H G. Next in tachycardia heart rate, tachycardia में हार्ट रेट आपको पता ज़्यादा हो जाता है, ब्रैडीकार्डिया में कम होता है, टैकीकार्डिया में ज़्यादा हो जाता है। तो कितना हार्ट रेट कितना होगा? Greater than hundred, less than hundred हो जाएगा, लेस देन सिक्सटी, तो सिक्सटी से कम नहीं होगा, हंड्रेड से कम नहीं होगा, ज़्यादा ही होगा हंड्रेड से ना। तो आपका जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, more than hundred beats per minute हो जाएगा, है ना। तो then normal heart rate sixty to hundred beats per minute होता है। टैकीकार्डिया में heart rate greater than hundred beat per minute और ब्रैडीकार्डिया में heart rate less than sixty beats per minute. Okay, तो अभी जो है ये हमारे हो गए कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के क्वेश्चंस। अब ये क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग देने वाले हैं हमेशा की तरह, only artery which contain deoxygenated blood या इम्प्योर ब्लड मैंने आपको बताया था, है ना। अभी ये क्वेश्चन मैंने दो बार, एक ही क्वेश्चन को दो बार आया हमारे यही question, pulmonary artery, inferior vena cava, coronary artery, none. इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.